Now I am explaining the race solution. Topic is plantkingdom. चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक इज plantkingdom. पहला question, identify the plant having the least number of cells in a gametophytic generation. अपने को ये पता करना है कि सबसे कम नंबर की सेल किस गैमेटोफाइटिक जनरेशन में पाई जाती है, है ना। सेलेजिनेला का गैमेटोफाइट मतलब पॉलन ग्रेन और मेल गैमेटोफाइट और फीमेल गैमेटोफाइट की बात हो रही है। तो सेलेजिनेला के मेल गैमेटोफाइट यानी माइक्रोस्पोर में 16 सेल होती है। एजोला का मेल गैमेटोफाइट तो मल्टी सेलुलर हो गया। साइकस के मेल गैमेटोफाइट में 4 सेल होती हैं, है ना। तो यह इसका आंसर साइकस हो जाएगा। मार्केंशिया का मेल गैमेटोफाइट मल्टी सेलुलर होता है। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं, मतलब ब्रायोफाइटा से हम जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की तरफ जाएंगे तो नंबर ऑफ गैमेटोफाइट की सेल्स कम होती जाएंगी। ध्यान रखिएगा, मेल में ज्यादा कम होंगी और फीमेल में कम, है ना। तो मार्केंशिया सबसे ज्यादा, उसके बाद सेलेजिनेला में, फिर एजोला में, फिर साइकस। चलिए आगे चलते हैं। तो इसका आंसर सेकंड हो जाएगा, minimum number of cell Cycas में, इससे कम पाइनस में होंगी, फिर एंजियोस्पर्म में होंगी। In which of the following how many genera exhibit the diplontic life cycle? Diplontic life cycle gymnosperm और एंजियोस्पर्म में पाई जाती है और ब्राउन एल्गी में पाई जाती है। तो साइकस में मिलेगी, है ना, और पाइनस में, केवल दो में मिलेगी। मैंने बताया ना आपको, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में डिप्लॉन्टिक होती है और कुछ ब्राउन एल्गी में होती है। तो साइकस और पाइनस दोनों जिम्नोस्पर्म है। स्पाइरोगायरा एल्गी है, स्फैग्नम ब्रायोफाइटा है, राइजोपस फंजाई है, टेरिस टेरिडोफाइटा है, ड्रायोप्टेरिस भी टेरिडोफाइटा है। तो आंसर सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट पेज पे आते हैं। What is the common between the Cycas and Pinus? दोनों जिम्नोस्पर्म है, है ना। साइकस पाइनस क्रिप्टोगैम्स में नहीं आते, फैनरोगैम्स में आते हैं, इसलिए इसका आंसर फर्स्ट तो नहीं होगा। सेकंड आते हैं, बोथ are the embryophyte, ये बात सही, दोनों एम्ब्रियोफाइट होते हैं। तीसरा, क्लोरोप्लास्ट पायरेनॉइड नहीं पाया जाता, ये एल्गी का फीचर है। रिक्वायर द वाटर फर्टिलाइजेशन नहीं है, ये एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म का फीचर नहीं है, ये केवल ब्रायो से लेकर टेरिडो तक मिलेगा, उसके बाद वाटर की जरूरत हमको नहीं है, इसलिए इसका आंसर सेकंड हो जाएगा।
Question number 43, which is the intermediate stage between the protonema and leafy gametophyte? Protonema moss Funaria का फीचर होता है, है ना। तो प्रोटोनिमा ऐसे फिलामेंटस लाइक स्ट्रक्चर है, इसमें बड डेवलप होती है और इन बड से लीफी गेमेटोफाइट बनता है, इन बड से ऐसा लीफी गेमेटोफाइट बनता चला जाता है। This is the leafy gametophyte. किससे बनेगा? बड से। तो ये प्रोटोनिमा हो गया, ये बड हो गई और ये लीफी गेमेटोफाइट। तो पूछ रहा इंटरमीडिएट, यानी कि बड, प्रोटोनिमा और लीफी गेमेटोफाइट के बीच में जो स्ट्रक्चर, उसको क्या बोलोगे? बड। इसलिए इसका आंसर बड हो जाएगा। स्पोर नहीं होगा क्योंकि स्पोर से ही प्रोटोनिमा बनेगा, प्रोटोनिमा से बड बनेगी और बड से लीफी गेमेटोफाइट बनेगा। प्रोथैलस टेरिडोफाइट का फीचर है, थैलॉइड बॉडी सारे गेमेटोफाइट में मिलेगी। आगे चलते हैं, इसलिए इसका आंसर सेकंड हो जाएगा। Question number 44, bryophyte resemble with the pteridophyte. Bryophyta pteridophyta से किस फीचर में मिलता है? दोनों में मोटाइल एंथ्रोजॉइड्स, अभी आपको बताया था, ब्रायो टेरिडो में मोटाइल एंथ्रोजॉइड्स मिलेंगे, बस ब्रायो में बाईफ्लैजिलेट होंगे, टेरिडो में मल्टी फ्लैजिलेट होंगे। Formation embryo from the zygote, है ना, ब्रायो से लेके एनजीओ तक सब में जाइगोट मिलेगा और जाइगोट से एम्ब्रियो बनेगा, तो ये कॉमन है, है ना। टेरिडोफाइटा ब्रायोफाइटा से क्यों मिलता है? क्योंकि दोनों में एम्ब्रियो बनेगा, दोनों में एंथ्रोजॉइड्स पाए जाएंगे, तो दोनों फीचर कॉमन है। Archegonia as the female sex organ, दोनों में आर्कीगोनिया को फीमेल सेक्स ऑर्गन बोला गया है। चौथा ऑल ऑफ द अबव, तो तीनों ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के फीचर हैं, इसलिए आंसर इसका फोर्थ हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट्स आर, तो मार्सिलिया, एजोला और साल्विनिया ये हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट होते हैं। तो लाइकोपोडियम नहीं है, स्लेजनेला हेट्रोस्पोरस तो है बट साइलोटम नहीं है। स्लेजनेला और साल्विनिया, मैंने बोला मार्सिलिया, एजोला, साल्विनिया और स्लेजनेला, ये चार क्या है? हेट्रोस्पोरस है। इसमें स्लेजनेला जो है, स्लेजनेला जो है लाइकोप्सिडा है, बाकी मार्सिलिया, एजोला और साल्विनिया ये फर्न, ये क्या है? फर्न, इसलिए इसका आंसर थर्ड हो जाएगा। हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट पूछा है, फर्न नहीं पूछा। अगर फर्न पूछता तो ये तीनों आते, है ना। चौथा आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
ब्रायोफाइटा में मॉस भी आते हैं, ब्रायोप्सिडा, हॉर्नवर्ट्स भी आते हैं, इनको एंथोसिरोप्सिडा बोलते हैं, और लीवरवर्ट्स भी आते हैं। इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। Both gametophyte and sporophyte are independent. केवल टेरिडोफाइटा में गेमीटोफाइट और स्पोरोफाइट इंडिपेंडेंट होते हैं, बाकी कहीं पर भी इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं। ध्यान रखिएगा, जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म में गेमीटोफाइट स्पोरोफाइट पर डिपेंड है, गेमीटोफाइट स्पोरोफाइट पर डिपेंड है जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में। ब्रायोफाइटा में स्पोरोफाइट गेमीटोफाइट से अटैच्ड है, टेरिडोफाइटा में दोनों इंडिपेंडेंट है, जिसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। मैच द कॉलम है ना, ग्रीन एल्गी में रिजर्व फूड मटेरियल स्टार्च होता है, ब्लू ग्रीन एल्गी में साइनोफाइसियन, डायटम में ल्यूकोसिन और ब्राउन एल्गी में लेमिनेरिन। जिसका आंसर दो हो जाएगा, फर्स्ट का फोर्थ, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड और डी का सेकेंड। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49, करेक्ट सुनना है। Green algae are ancestor of the land plant सही है, क्योंकि ग्रीन एल्गी में पिगमेंट ए प्लस बी है, रिजर्व फूड मटेरियल स्टार्च है, इसलिए ancestor of the higher plants हैं, जो हायर प्लांट के भी फीचर हैं। Red algae are ancestor of the land plant गलत है, क्योंकि रेड एल्गी में ए प्लस डी है जो एंजियोस्पर्म में नहीं है। थर्ड फियोफाइसी भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ए प्लस सी है। बीजीए ये प्रोकैरियोट है, जबकि एंजियोस्पर्म यूकैरियोट है, इसलिए इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पर। A plant having the vascular tissue producing the spore but lacking the seed. तो सीड केवल जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में होता है। स्पर्म वर्ड आ जाए समझो सीड की बात हो रही है, तो तीसरा और चौथा तो नहीं होगा। ब्रायोफाइटा में सीड बनता नहीं है, ना वेस्कुलर टिश्यू होता है, तो ब्रायोफाइटा चला गया। टेरिडोफाइटा में वेस्कुलर टिश्यू तो होता है लेकिन सीड नहीं बनता, इसलिए इसका आंसर सेकंड हो जाएगा। आगे चलते हैं। जिम्नोस्पर्म की लीफ में 16 क्रोमोसोम है, जिम्नोस्पर्म की लीफ टू एन होती है, एंडोस्पर्म एन होता है, तो इसका आंसर 8 हो जाएगा, है ना। ये डिप्लॉयड हुआ, एंडोस्पर्म हैप्लॉइड हुआ। अगला क्वेश्चन 52, which of the following pair is correctly matched. Cycas में माइकोराइजा नहीं मिलता है, साइकस में एल्गी, ब्लू ग्रीन एल्गी का एसोसिएशन होता है, तो पहला गलत। पाइनस में माइकोराइजा मिलता है, कोलाइड रूट साइकस में मिलती है, तो सेकंड भी गलत।
साइकस में कोलाइड रूट पाई जाती है, ये स्टेटमेंट सही हो गया। पाइनस एंडोस्पर्म है, हैप्लॉइड एंडोस्पर्म मिलता है क्योंकि जिम्नोस्पर्म है, तो फोर्थ भी आंसर नहीं होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, match the column. Fucus third algae हो गया, पाइनस जिम्नोस्पर्म हो गया, एजोला टेरिडोफाइट हो गया, पॉलीट्राइकम फर्स्ट हो गया, इसका आंसर थर्ड हो जाएगा। ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का सेकेंड और डी का फर्स्ट। 54 का फर्स्ट, 54 पे आते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा? ये सिलेजनेला का प्लांट है और ये पॉलीसाइफोनिया रेड एल्गी है, जो धनिया ऐसा दिखे वो पॉलीसाइफोनिया। ये सिलेजनेला, सिलेजनेला को क्लब मॉस बोलते हैं, सही है, है ना। पॉलीसाइफोनिया को एल्गी है, रेड एल्गी है। क्लेमाइडोमोनास हेनली से सेकेंड ऑप्शन होगा नहीं, इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। पॉलीट्राइकम भी नहीं है, ये स्फैग्नम भी नहीं है, तो सेकेंड थर्ड फोर्थ आंसर नहीं होगा, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Some characteristics are given below, find out how many of them are present in the bryophyte and pteridophyte. Bryo और टेरिडो में कौन-कौन से करेक्टर मिलते हैं? आर्कीगोनियम मिलता है, प्रोटोनिमा ब्रायो में है, टेरिडो में नहीं है। एम्ब्रियो दोनों में है, वेस्कुलर टिश्यू ब्रायो में है, टेरिडो में नहीं है। एंथीडियम दोनों में है, तो ए सी एफ केवल तीन ही करेक्टर मिलेंगे, इसका आंसर सेकंड हो जाएगा। ओव्यूल जिम्नोस्पर्म का फीचर है, प्रोटोनिमा मॉस ब्रायोफाइटा का फीचर है, वेस्कुलर टिश्यू टेरिडो जिम्नो और एनजीओ का फीचर है, इनका ए सी और एफ हो जाएगा तीन, इसलिए सेकंड हो गया आंसर। 58 पर आते हैं। Common character both angiosperm and gymnosperm, दोनों में स्पर्म है तो दोनों सीड बनाएँगे। फ्रूट एंजियोम बनता है, जिम्नो में नहीं बनता, तो पहला आंसर नहीं होगा। आर्कीगोनिया जिम्नो में है, एंजियो में नहीं है, दूसरा भी नहीं होगा। Formation of diploid endosperm angio में होता है ये, है ना, जिम्नो में नहीं होता है, ये भी नहीं होगा। फॉर्मेशन ऑफ सीड, क्योंकि दोनों में स्पर्म वर्ड लगा हुआ है, इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा, 58 का फोर्थ। नेक्स्ट आइए, which of the following are the good source of protein, कौन प्रोटीन के गुड सोर्स हैं? ग्रेसेलेरिया जिलेडियम दोनों रेड एल्गी हैं। क्लोरेला और स्पायरुलाइना प्रोटीन के रिच सोर्स हैं, इसका आंसर सेकेंड हो जाएगा। फ्यूनेरिया स्फेग्नम ब्रायोफाइटा, इसका आंसर ये नहीं होगा।
मार्केंशिया, रिक्सिया ब्रायोफाइटा है, इनमें प्रोटीन नहीं होता है। आंसर इसका सेकेंड हो जाएगा। 55 का सेकेंड। 56 पर आते हैं। How many plant in the list given below are member of non vascular embryophyte? Non vascular embryophyte में केवल ब्रायोफाइटा आता है। ब्रायो, टेरिडो और जिम्नो में और एनजीओ में एम्ब्रियो बनता है। केवल उसमें ब्रायोफाइटा ऐसा है जिसमें वेस्कुलर टिश्यू नहीं होते हैं। तो 56 का आंसर क्या होगा देखते हैं। पॉलीसिफोनिया, पॉलीट्राइकम एक ब्रायोफाइटा है, स्फेग्नम ब्रायोफाइटा है, मार्केंशिया ब्रायोफाइटा है, फ्यूनेरिया ब्रायोफाइटा, तो आंसर 4 हो जाएगा। 56 का थर्ड आंसर हो जाएगा। स्पाइरोगायरा, वॉल्वस, फ्यूकस, पॉलीसाइफोनिया एल्गी हैं, है ना। स्लेनेला, इक्विस्टम टेरिडोफाइट है। 56 के बाद आते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। एग्जामिन द डायग्राम, ये मार्केंशिया का डायग्राम है, फीमेल क्योंकि ये एंथीरिया लगा हुआ है, फीमेल थैलस आर्कीगोनियोफोर और गैमा कप राइजोइड्स, पहला ही आंसर इसका हो जाएगा, है ना। मेल थैलस नहीं है, फीमेल थैलस है, लेकिन सी वाला, सी वाला गैमा कप है, सी वाला क्या है, गैमा कप है। थर्ड और फोर्थ सेकेंड आंसर नहीं होंगे, आंसर फर्स्ट हो जाएगा। Question number 60, A is the sporophyte, ये मॉस फ्यूनेरिया का पार्ट है, ये कैप्सूल है, ये सीटा है और ये फुट है और ये गेमीटोफाइट, ये क्या है, gametophyte. A is the Funaria sporophyte हो गया और B is the gametophyte, Bryophyta में अटैच्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इसलिए इसका आंसर थर्ड हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इनकरेक्ट पूछा गया है, इनकरेक्ट पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। Gametophytic generation in bryophyte having independent free living action, एकदम सही स्टेटमेंट है। ब्रायोफाइटा का गेमीटोफाइट फ्री लिविंग होता है। Gametophyte of the moss is the most advance, ये भी सही है। ब्रायोफाइटा का गेमीटोफाइट सबसे ज्यादा एडवांस होते हैं। Spermatophyte, sporophyte differentiate into the root, stem and leaf, ये भी सही है। स्पर्मेटोफाइट मतलब जिम्नोस्पर्म का स्पोरोफाइट रूट, स्टेम और लीफ में विभेदित होता है, डिफरेंशिएट होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर आते हैं, option number 4, most of the pteridophyte produce two kind of spore, गलत है, कुछ ही टेरिडोफाइट बनाते हैं जो हेट्रोस्पोरस होते हैं। इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। ये स्टेटमेंट गलत है, स्टेटमेंट ये क्या है, गलत है। नेक्स्ट पे आते हैं, choose the incorrect statement regarding the gymnosperm.
है ना। जिम्नोस्पर्म के रिगार्डिंग में गलत स्टेटमेंट चुनिए। दे आर हेट्रोस्पोरस सही है, सारे जिम्नोस्पर्म हेट्रोस्पोरस होते हैं। Male gametophyte generation confined only limited number of cell, ये भी सही है। जिम्नोस्पर्म में गैमेटोफाइट की सेल बहुत कम होती हैं। Multi cell female gametophyte retain with ovule, ये भी सही है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड तीनों सही। Both male and female gametophyte are free living नहीं है। जिम्नोस्पर्म का मेल और फीमेल गैमेटोफाइट डिपेंडेंट होता है, एंजियोस्पर्म का भी डिपेंडेंट होता है, इसलिए इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Analyse the following characteristic and identify the group of organism, है ना। एनालिसिस करनी और आइडेंटिफाई करना है ग्रुप ऑफ द ऑर्गेनिजम्स को। They reproduce sexually by the fusion of non motile gamete, सही है। They show the complex development after the fertilization, तो ये दोनों फीचर एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म के लग रहे हैं। Majority of the organism have the marine greater the concentration, अब ये डीप सी में आ गया तो रेड एल्गी के फीचर हो गया है, रेड एल्गी में तीनों मिलते हैं। They have the chlorophyll A plus D, एकदम सही। ये रेड एल्गी फीचर रोडोफाइसी हो जाएगा। रोडोफाइसी का फीचर ही इंपॉर्टेंट है after the fertilization. Non motile, majority of the deep sea और ए प्लस डी, ये सब रेड एल्गी के फीचर हैं, क्योंकि ए प्लस सी फियोफाइसी में तो ये हो नहीं सकता, ये ए प्लस बी हो नहीं सकता, डायनो ए प्लस सी, तो ये तीनों इसलिए नहीं होंगे, आंसर थर्ड हो जाएगा। आगे आते हैं, arrangement of the following event in correct sequence regarding to the life cycle of the fern. Fern में स्पोर डिस्पर्सल होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, एम्ब्रियो भी बनता है, जाइगोट भी बनता है। तो सबसे पहले स्पोर डिस्पर्सल होगा, उससे प्रोथैलस बनेगा, प्रोथैलस में सेक्स ऑर्गन बनेंगे, फिर फर्टिलाइजेशन होगा, फिर जाइगोट बनेगा, फिर एम्ब्रियो बनेगा। यानी सबसे पहले ए आएगा, फिर ई आएगा, फिर बी आएगा, फिर सी आएगा, फिर डी आएगा। इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Ulothrix spirogyra show the oogamy type of reproduction, गलत है। यूलोथ्रिक्स में आइसोगैमस होता है। रेड एल्गी में आर फाइकोसाइनिन और फाइकोएरिथ्रिन पिगमेंट पाया जाता है, सही है। Red algae produce the गेमीट टू ये गलत है, रेड एल्गी नॉन मोटाइल होता है। अगर अगर इस ऑप्टेन सही है तो इसका आंसर थर्ड हो जाएगा। 66 अगर obtain from the Gelidium and, अच्छा ये क्या पूछ रहा है, correct red algae have the dominant pigment phycoerythrin, क्या है, फाइकोइरिथिन होता है, साइनिन नहीं होता है। तो पहला गलत है, दूसरा भी गलत है, तीसरा भी गलत है, तो आंसर क्या हो जाएगा, चौथा। आंसर क्या हो जाएगा, चौथा। फाइकोसाइनिन फाइकोरिथिन दोनों होते हैं, बट ये पूछ रहा है डोमिनेंट, तो डोमिनेंट क्या होगा, फाइकोइरिथिन, इसलिए इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट पेज पे आते हैं। मैच द कॉलम, स्पाइरोगायरा में रिबन शेप्ड होता है, क्लेमाइडोमोनास में कप शेप्ड होता है, यूलोथ्रिक्स में गर्डल शेप्ड होता है, कारा में डिस्कॉइड होता है, उडोगोनियम में रेटिकुलेट होता है। तो आंसर इसका फर्स्ट हो जाएगा, ए का फोर्थ, बी का फिफ्थ, सी का थर्ड, डी का सेकेंड और ई का फर्स्ट। चलिए आगे चलते हैं, आंसर इसका फर्स्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following common in both gametophyte and sporophyte of moss and fern? Moss और फर्न के गेमीटोफाइट स्पोरोफाइट में क्या कॉमन होता है, है ना? सिक्स दोनों अनब्रांच्ड होते हैं, गलत है। मॉस का गेमीटोफाइट ब्रांच्ड होता है, पहला स्टेटमेंट गलत। वेस्कुलर टिश्यू गेमीटोफाइट में मिलता है, स्पोरोफाइट में नहीं मिलता, सेकंड गलत हो जाएगा। इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस गलत है, है ना। ब्रायोफाइटा का मॉस का स्पोरोफाइट इंडिपेंडेंट नहीं होता। फोटोसिंथेसिस दोनों के गेमीटोफाइट और स्पोरोफाइट फोटोसिंथेटिक होते हैं, है ना। दोनों के गेमीटोफाइट स्पोरोफाइट फोटोसिंथेटिक होते हैं, इसलिए इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। Small heart shaped gametophyte called the prothallus, heart shape prothallus मिले तो क्या करना है आपको, फन। क्या करना है, फन, क्योंकि प्रोथैलस फन का फीचर है। किसका फीचर है, फन का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 69, ट्राइकोडेसिडियम एक ब्लू ग्रीन एल्गी, याद कर लीजिए, इससे ही रेड सी बनता है, इससे ही रेड सी बनता है। ट्राइकोडेस्मीडियम एक ब्लू ग्रीन एल्गी, इसी से रेड सी बनता है। नेक्स्ट आगे आते हैं, which of the following is the not a characteristic of the Cycas. Cycas unbranched है, सही है। पिन्नेट लीफ होती है जो बहुत लंबे समय तक सरवाइव करती है। प्रेजेंस ऑफ निडल लाइक, ये पाइनस का फीचर है, तो आंसर थर्ड हो जाएगा, नॉट पूछा है। क्लियर हो गया। कोलाइड रूट साइकस का फीचर है। 71 alginate iodine bromine obtain from the, ये तो ब्राउन एल्गी से मिलता है, तो लेमिनेरिया कर दो, क्या कर दो, लेमिनेरिया। बाकी सब रेड एल्गी के एग्जाम्पल हैं।
72 in fern prothallus develop from, prothallus develop from spore, prothallus से डेवलप होगा स्पोर से, है ना। फिर गैमीट से जाइगोट बने, तो इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये डायग्राम पहचानना, ये स्फैग्नम का डायग्राम है, ये साल्विनिया का डायग्राम है। तो स्फैग्नम हो गया ब्रायोफाइट और मोनोसियस सही है। B is the Salvinia, pteridophyte है, एक्वेटिक इन नेचर है, ये भी सही है, है ना। सी तो ये बी नहीं है, ये ए वाला सही है, बी वाला नहीं। सी का फीचर ये गिंगो बाइलोबा है, गिंगो बाइलोबा है, ये लेमिनेरिया है, ये क्या है लेमिनेरिया। ए वाला एकदम सही मैच कर रहा है, इसका आंसर सेकंड हो जाएगा। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए। Okay bye.